Greetings to all my dear students. I hope you all are fine. Today we will do पत्र लेखन ओके अब सबसे पहले हम जानेंगे कि पत्र लेखन होता क्या है। पत्र एक दूसरे को संदेश पहुँचाने का माध्यम होते हैं, ठीक है? जब हमने अपने दिल की कोई भी बात किसी दूसरे व्यक्ति को बतानी है तो हम उसे पत्र लिखते हैं। इनके द्वारा घर परिवार के कुशल क्षेम समाचार, यानी कि सही सलामत होने का समाचार, अपने मन के भाव और विचार आदि प्रकट किए जाते हैं। तो पहला जो पत्र लिखने का उद्देश्य है कि हम अपने फैमिली मेंबर्स को, ठीक है, रिलेटिव्स को अपने सही सलामत होने का और अपने मन के भाव प्रकट करने के लिए हम पत्र लिखते हैं। और दूसरा इसका क्या उद्देश्य है कि हम अपने मित्रों, संबंधियों, संपादकों, सरकारी अधिकारियों और सरकारी कार्यालय और जो हमारे स्कूल्स होते हैं उन्हें पत्र लिखते हैं, ठीक है। जब हमने कई कई बार स्कूल नहीं जाना होता और हमें हमने स्कूल से छुट्टी लेनी होती है तो हम छुट्टी के लिए अपने स्कूल के प्रिंसिपल को पत्र लिखते हैं, ठीक है। क्लियर है बेटा? अब पत्र लिखने का उद्देश्य क्या होता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि पहला पत्र किसने लिखा था, ठीक है। ये इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है ना। पहला पत्र रानी इटोसा ने 500 ईस्वी पूर्व लिखा था, ठीक है। तो रानी इटोसा ने लिखा था पहला पत्र। अब करेंगे पत्रों के प्रकार। पत्र दो प्रकार के होते हैं। पहला प्रकार है औपचारिक पत्र, यानी कि फॉर्मल लेटर्स, ठीक है, जिसको हम इंग्लिश में फॉर्मल लेटर्स बोलते हैं, जो हम सरकारी कार्यालयों, स्कूल, संपादकों को लिखते हैं, या जिन लोगों के साथ हमारे पारिवारिक अर्थात घरेलू संबंध नहीं होते, ठीक है, जिनके साथ हमारे फैमिली रिलेशंस नहीं होते, उनको लिखे जाने वाले पत्र औपचारिक पत्र होते हैं, जैसे प्रधानाचार्य को पत्र, संपादक को पत्र अथवा व्यापार से संबंधित पत्र। आई होप आपको औपचारिक पत्र क्लियर हो गया होगा। नाउ पत्र की सेकंड टाइप है अनौपचारिक पत्र, ठीक है। अनौपचारिक पत्र क्या होते हैं? जिन लोगों के साथ हमारे पारिवारिक और घरेलू संबंध होते हैं, मतलब जिनके साथ हमारे फैमिली रिलेशंस होते हैं, जैसे हमारे माता पिता, मामा, चाचा, भाई, ठीक है, इनको लिखे जाने वाले पत्रों को हम अनौपचारिक पत्र कहते हैं, ठीक है। जैसे इनको इंग्लिश में इनफॉर्मल लेटर्स बोला जाता है, ठीक है, जो हम अपने सही सलामत होने के बारे में, ठीक है, उनका हालचाल जानने के बारे में लिखते हैं।
स्टूडेंट्स, आइए अब अब हम जानते हैं पत्र लिखने के तरीके के बारे में, ठीक है? तो अब हमने यहाँ पे एग्जाम्पल ली है अवकाश के लिए प्रार्थना पत्र। ये एक औपचारिक पत्र है, ठीक है? तो सबसे पहले हम लिखेंगे जिसे हमने पत्र लिखना है, जैसे सेवा में प्रधानाचार्य महोदय, ठीक है? तो हमने ये पत्र अपने स्कूल के प्रिंसिपल को लिखना है। उसके बाद हम लिखेंगे अपने स्कूल का नाम और पता, ठीक है? उसके बाद आएगा विषय कि हमने किस विषय को लेकर ये पत्र लिखा है, तो वो हम सबसे पहले ही मेंशन कर देंगे। जैसे कि ये अवकाश के लिए प्रार्थना पत्र है तो हम यहाँ पे विषय में लिखेंगे अवकाश के लिए प्रार्थना पत्र, ठीक है? उसके बाद हम अपने प्रिंसिपल को संबोधन करेंगे, ठीक है? श्रीमान या श्रीमती। श्रीमान अगर प्रिंसिपल जेंट्स है, ठीक है, अगर वो लेडी है तो उनके लिए हम श्रीमती वर्ड यूज़ करेंगे, ठीक है? तो इसको हम क्या कहते हैं? संबोधन, ठीक है? अब हम लिखेंगे पत्र का विषय, ठीक है, या पत्र का आरंभ, ठीक है? तो इसमें हम उनको रिक्वेस्ट करेंगे, ठीक है, कि मुझे कल विद्यालय से लौटते हुए तेज़ बुखार हो गया, डॉक्टर ने तीन दिन तक विश्राम करने के लिए कहा है। और उसके बाद हम उनसे जितनी हमें, जितना हमें अवकाश चाहिए उसके बारे में बताएंगे, ठीक है? तो ये क्या हो गया हमारा विषय। अब हम जाएंगे प्रार्थना पत्र के अंत में। स्टूडेंट्स, पत्र का एंड करने के लिए हम अपने प्रिंसिपल से संबंध के बारे में लिखेंगे, आपका आज्ञाकारी शिष्य। उसके बाद लिखने वाले का नाम, कक्षा और दिनांक आएगा। स्टूडेंट्स, I hope आपको पत्र शुरू से लेकर अंत तक कैसे लिखना है ये समझ में आ गया होगा, ठीक है? अगर आपको इसके विषय के बारे में, इसकी स्टार्टिंग और एंड के बारे में पता चल जाएगा तो आप कोई भी पत्र लिख सकते हैं। Thank you for watching video students.